नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे चैनल comics life पे। शुरू करते हैं CHACHA CHAUDHARY OR RAKA series की मज़ेदार comics CHACHA CHAUDHARY RAKA KA CHALLENGE। एक इम्पॉर्टेंट कार शहर की सड़कों पर दौड़ रही थी। कार में बैठा था राका का छोटा भाई जबीरा। वह सोचने लगा, दस सालों में सब कुछ कितना बदल गया है। उसने एक आदमी से पूछा, भाई साहब, कंपू रोड कहाँ है? उस आदमी ने कहा, आगे जाकर बाएं को मुड़ जाइए। जबीरा ने सोचा, पता नहीं रुक्कन बाबा जिंदा भी हैं या नहीं। एक जगह पहुंचकर जबीरा ने सोचा, हाँ, यह वही जगह है जहां कई साल पहले मैं पनाह लेने आया करता था। एक घर में घुसकर वह बोला, रुक्कन मियाँ। रुक्कन मियाँ बोले, मैंने तुम्हें पहचाना नहीं। जबीरा बोला, बाबा, मैं जबीरा, राका का छोटा भाई। रुक्कन मियाँ ने कहा, हाँ, याद आया। जबीरा ने कहा, मेरा भाई कहाँ है? मैं उससे मिलने आया हूँ। जब हम दो भाइयों ने विष्णु सेठ के पूरे परिवार को कत्ल किया तो पुलिस भीड़ के छत्ते की तरह हमारे पीछे लग गई। मैं भागकर विदेश चला गया, लेकिन मेरा बड़ा भाई यहीं छूट गया। रुक्कन मियाँ बोले, लो जबीरा, चावल खाओ। तुम्हारा भाई राका कुछ दिन तक बचता रहा, लेकिन एक दिन पुलिस ने उसे घेर लिया। वह एक वैद्य चक्रमाचार्य के घर घुस गया। जब बचाव का कोई रास्ता ना दिखा तो तुम्हारे भाई ने जहर पीकर खुदकुशी करनी चाहिए। दरअसल वह जहर नहीं, एक अद्भुत दवाई थी जिसे पीने वाले को विशाल काय ही नहीं वरन उसे अमर भी बना दिया। फिर राका ने चक्रमाचार्य को मार डाला। रुक्कन मियाँ बोले, जब तुम्हारे भाई ने मारकाट और आगजनी मचाई तो CHACHA CHAUDHARY ने उसे पकड़ने का बीड़ा उठाया। राका ने साबू पर वार किया, लेकिन साबू की अथाह शक्ति के आगे राका की एक न चली। उसके बाद CHACHA CHAUDHARY और साबू ने तुम्हारे भाई को कहाँ कैद किया कोई नहीं जानता। जबीरा बोला, जिन्होंने मेरे भाई को इतनी तकलीफ पहुंचाई मैं उन्हें ख़त्म कर दूंगा। और वह CHACHA CHAUDHARY की तलाश में चल पड़ा और सोचने लगा, यह जर्मन कार अगर उड़ सकती तो मैं अपने भाई के दुश्मनों तक जल्दी पहुंच जाता। उधर किट्टू काटा CHACHA CHAUDHARY से बोला, CHACHA CHAUDHARY, तुमसे बड़ा बेवकूफ़ मैंने देखा नहीं। बारिश हो रही है और तुमने बंद छतरी पकड़ी हुई है। यह छतरी मुझे दे दो ताकि इसका इस्तेमाल हो। CHACHA CHAUDHARY बोले, लो मिस्टर किट्टू काटा। किट्टू काटा ने सोचा, हाँ हाँ, तुम भागकर मकान में घुसो जबकि मैं मौत से घूमता हूँ। साबू ने कहा, चाचा जी, आपने किट्टू काटा को छतरी देकर अकलमंदी नहीं की। CHACHA CHAUDHARY बोले, साबू, थोड़ी देर बाद तुम्हें इसका जवाब मिल जाएगा। थोड़ी देर में छतरी का सारा रंग उतरकर किट्टू काटा के ऊपर आ गया। वह बोला, ओह, छतरी का रंग कच्चा था, पानी में उतर गया।
वह CHACHA CHAUDHARY से बोला, चौधरी देखो तुम्हारी छतरी ने मेरा क्या हाल बना दिया। साबू जोर जोर से हंसने लगा। CHACHA CHAUDHARY बोले, मैं जानता था कि यह घटिया क्वालिटी की है, क्योंकि CHACHA CHAUDHARY का दिमाग कंप्यूटर से तेज चलता है। साबू ने CHACHA CHAUDHARY से कहा, मैं जॉगिंग करने जाता हूँ। CHACHA CHAUDHARY बोले, मैं यह छतरी दुकानदार को लौटा कर आता हूँ। साबू बोला, खुली हवा में दौड़ना एक अच्छा व्यायाम है। तभी वहाँ रेलू पेलू इंजन ड्राइवर पहुँचा और बोला, साबू रुको। साबू ने कहा, रेलू पेलू इंजन ड्राइवर क्या बात है? इंजन ड्राइवर बोला, वह रेलवे इंजन पटरी से उतर गया है, कंधे पर बैठाकर मुझे पास के टेलीफोन तक ले जाओ ताकि मैं सूचना देकर क्रेन मंगवा लूँ। साबू ने कहा, क्रेन की ज़रूरत नहीं, इंजन को पटरी पर मैं रख दूंगा। साबू अपनी सभी मांसपेशियों की ताकत इकट्ठी करता है और साबू ने इंजन को उठाकर पटरी पर रख दिया। इंजन ड्राइवर सोचने लगा, अद्भुत, सचमुच साबू विश्व का सबसे ताकतवर इंसान है। उसने कहा, धन्यवाद, अब ठीक वक्त पर मैं रेलवे स्टेशन पहुंच सकूंगा। साबू सोचने लगा, अब मुझे घर लौटना चाहिए, चाची ने मेरे लिए दही का मटका तैयार रखा होगा। यह सब जबीरा देख रहा था। वह सोचने लगा, वह लंबा आदमी साबू लगता है जिसने मेरे भाई को तकलीफें दी। जबीरा ने एक बम हाथ में लिया और बोला, यह बम इंडिया गेट को कंकड़ों का ढेर बना सकता है। और उसने बम साबू की तरफ फेंक दिया। बम साबू के पास जाकर गिरा और जोर से फट गया। जबीरा बोला, लंबू, उस पावरफुल बम से मैं तुम्हें मार सकता था, लेकिन मैंने ऐसा नहीं किया क्योंकि अगर तुम मर जाते तो कौन बताता कि मेरा भाई राका कहाँ बंद पड़ा है। देखो, जहाँ बम गिरा था वहाँ गहरा गड्ढा हो गया है। अगर तुम जिंदा रहना चाहते हो तो बताओ राका कहाँ है। साबू बोला, चूहे, तुम अपने भाई से मिलना चाहते हो? मैं तुम्हें भी वहाँ बंद कर देता हूँ जहाँ वह है। जबीरा बोला, रुको, मेरे पास एक और बम है, यह तुम्हारी धज्जियाँ उड़ा देगा। साबू ने कहा, राका ने सैकड़ों निर्दोष लोगों की हत्याएं की, उसके बंद रहने से समाज में शांति रहेगी। जबीरा बोला, राका को बाहर निकालो, मैं तुम्हें लाखों डॉलर दूंगा। साबू ने कहा, चूहे मुझे रिश्वत देता है, मैं तुम्हें सबक सिखाने आ रहा हूँ। जबीरा बोला, अगर तुम एक कदम भी आगे बढ़े तो मैं तुम्हें बम से उड़ा दूंगा। तभी CHACHA CHAUDHARY वहां आ पहुंचे और उन्होंने गुलेल से जबीरा के हाथ पर मारा। जबीरा के हाथ का बम उसी की कार पे जा गिरा और उसका और उसकी कार के चीथड़े उड़ गए। साबू ने कहा, धन्यवाद चाचा जी, इससे लगता है कि राका को छुड़ाने के लिए प्रयत्न हो रहे हैं। अगर वह आज़ाद हो गया तो संसार का अमन चैन खतरे में पड़ जाएगा। CHACHA CHAUDHARY बोले, वह डाकू कहाँ बंद है इसको सिर्फ तीन लोग जानते हैं, साबू, तुम, मैं और गुरु सामबोध।
उधर CHACHA CHAUDHARY के घर पर उनका कुत्ता रॉकेट भौंक रहा था। चाची बोली, हाँ रॉकेट, मुझे पता चल गया कि तुम्हारा मालिक घर आ रहा है। बीबी खाना टाउन प्लानर के ऑफिस में वहाँ का चेयरमैन बोला, जेंटलमैन, बोर्ड की मीटिंग इसलिए बुलाई है कि कंपनी ने नई योजना बनाई है। शहर के उत्तर पश्चिम में एक घना जंगल है। हमारी टाउन टाइन कंपनी ने उसे सस्ते दामों में खरीद लिया है। शहर में आवास की तंगी है। उस जंगल की जगह एक नया नगर बसाया जाएगा। प्लाटों की बिक्री से करोड़ों रुपए का मुनाफा होगा। एक आदमी बोला, लेकिन चेयरमैन साहब, क्या सरकार ऐसा करने देगी? वह जंगल ग्रीन बेल्ट की तरह घोषित हो चुका है। चेयरमैन ने कहा, उस टाउनशिप को पास कराना हमारा काम है। क्या हम मिनिस्टरों को चुनावों में लाखों रुपया चंदा नहीं देते? जोगा, वह जंगल कितने दिनों में साफ हो जाएगा? जोगा बोला, एक हफ्ते में साहब। राह चलते राहगीरों ने कहा, वह कैसी मशीन है? उसे बुलडोजर कहते हैं। वह पेड़ों को गिराने के काम में लाया जाता है। जोगा जंगल में जा पहुंचा और बोला, जितना मैंने सोचा था यह जंगल उससे कहीं ज़्यादा घना है। गुरु सामबोध कुटिया से निकलता है और बोला, कौन जंगल की शांति को भंग करने आ गया? रुको, तुम निर्ममता से पेड़ों को नहीं गिरा सकते। जोगा बोला, बुढ़े पीछे हट जा। और गुरु सामबोध एक पेड़ के नीचे दब गए। जोगा ने एक पेड़ को देखकर सोचा, उस बड़े पेड़ में कार्क क्यों लगा है, उसे गिराता हूँ। जोगा ने सोचा, यह पेड़ बड़ा मजबूत है, हिल नहीं रहा, ज़्यादा हॉर्स पावर इस्तेमाल करनी होगी। जोगा बुलडोजर की सारी हॉर्स पावर लगा देता है, जड़ें उखड़ने लगती हैं। जोगा ने सोचा, वह गिरा, बाकी पेड़ छोटे हैं, उन्हें गिराने में मुश्किल पेश नहीं आएगी। तभी उसे एक गठरी दिखी। जोगा सोचने लगा, जहाँ से बड़ा पेड़ उखड़ा वहाँ से गठरी निकली। पहले ज़माने में महाराजा अपनी धन दौलत गठरियों में छुपा कर रखते थे। मैं इसे खोलता हूँ, इसके अंदर रखे हीरे जवाहरात मेरे होंगे। तभी उसे एक हाथ नजर आया। गठरी में से राका निकला। राका बोला, एक लंबे अरसे के बाद ताज़ी हवा खाने को मिली। जोगा ने कहा, तुम कौन हो? राका बोला, राका। राका ने कहा, मैं तुम्हें मार डालूंगा। जोगा ने कहा, मगर मैंने तुम्हें गठरी से आज़ाद कराया है। राका बोला, तो मैं तुम्हारी जान बख्शता हूँ। जोगा वहाँ से भाग खड़ा हुआ और बोला, मैं भूलकर भी कभी इस जंगल की तरफ नहीं आऊँगा। राका ने सोचा, मेरा पहला काम होगा कुछ खाने के लिए ढूंढना, बड़ी भूख लगी है। उधर एक शादी में लड़की का पिता बोला, खेरूमल बेटी की शादी का मामला है, खाना स्वादिष्ट बनना चाहिए। हलवाई खेरूमल ने कहा, फिक्र ना करिए, बाराती उंगलियां चाटते रह जाएंगे। राका को खाने की खुशबू आई तो वह सोचने लगा, काम बन गया, अच्छे खाने की खुशबू आ रही है।
वह हलवाई के पास गया और बोला, मैं भूखा हूँ, मुझे खाने को दो। हलवाई ने कहा, तुम्हें शर्म आनी चाहिए, यहाँ लड़की की शादी है। राका बोला, मैं सारा मंडप तहस नहस करता हूँ। लोग अपनी जान बचाकर भागने लगे। राका ने खाना खाना शुरू किया और सोचने लगा, बहुत दिनों बाद भरपेट खाने को मिला है। एक औरत ने पुलिस स्टेशन फ़ोन किया और बोली, हेलो पुलिस स्टेशन, यहाँ एक विशाल आदमी ने दंगा फसाद किया और कई लोगों को मार डाला। पुलिस इंस्पेक्टर बोला, रोशन लाल, पुलिस फोर्स लेकर मेरे साथ चलो, एक मुजरिम को पकड़ना है, उसने शादी में कईयों को मार डाला, गाड़ी उस नुक्कड़ पर रोक देना। इंस्पेक्टर ने राका से कहा, अपने आप को हमारे हवाले कर दो। राका बोला, मैं खाने में विघ्न बर्दाश्त नहीं करता। मच्छरों, तुम्हारी भलाई इसी में है कि चुपचाप यहाँ से चले जाओ। इंस्पेक्टर बोला, मुझे बकवास सुनने की आदत नहीं, उठकर मेरे साथ चलो। राका बोला, तुम्हें चुप कराने का यही तरीका था, और उसने कुल्हाड़ी से इंस्पेक्टर की गर्दन काट दी। बाकी सिपाहियों ने राका पर गोलियां चलाई और बोले, उस पर गोलियों का असर नहीं हो रहा। राका ने कहा, तुम्हारे पटाखे ख़त्म हो गए, मरने के लिए तैयार हो जाओ। राका ने सिपाहियों को कुल्हाड़ी से मार डाला और बोला, कीड़े मकोड़े परेशानी पैदा करते हैं, इसलिए उनका मरना ही बेहतर है। उसने पुलिस जीप को उठा लिया। जीप में बैठा एक सिपाही बोला, अरे यह क्या करते हो, यह जीप सरकारी गाड़ी है। राका ने कहा, अब इस खिलौने को टूटना चाहिए, और उसने पुलिस जीप फेंक दी। राका बोला, आगे जाकर देखूं शहर के दूसरे इलाके लोग कैसे हैं। वह सोचने लगा, यह सड़कें जानी पहचानी हैं, मेरी गैर हाजिरी में फैशन बदल गया है। तभी एक गाड़ी वहां आई और उसमें बैठा आदमी बोला, वह अपना पुराना साथी राका लगता है। उसने कहा, राका मेरे दोस्त रुको। राका बोला, जागह जेब कतरा। जागह बोला, हाँ, वह क्या जमाना था जब इकट्ठे बैठकर ताश खेला करते थे, अब सिर्फ तुम्हारा जिस्म बड़ा हो गया है। जागा ने राका से कहा, मुझे एक काम मिला है, एक फिल्म एक्टर का अपहरण करना है, एक लाख रुपए मिलेगा। राका बोला, जागह मैं मामूली काम नहीं करता, यह मेरी तौहीन है। जागह ने कहा, याद है एक बार मैंने तुम्हें जेल में लोहे की रेती स्मगल की थी, जिसकी मदद से तुमने जेल की सलाखें काटी और भाग निकले थे। राका बोला, अच्छा बाबा, तुम्हारा काम हो जाएगा। जागह ने कहा, हाँ ऐसा बोलो ना। राका बोला, अब मुझे नींद आ रही है, तुम जाओ, कल हम बात करेंगे। रात होती है। चौकीदार या खाने की तलाश में निकले भूखे कुत्ते को छोड़कर सब सो जाते हैं। चौकीदार पहरा दे रहा था, जागते रहो।
दूसरे दिन एक कीमती कार शहर की ऊबड़ खाबड़ गली में घूमती दिखाई देती है। कार में बैठा आदमी अपने ड्राइवर से बोला, ड्राइवर आगे नुक्कड़ पर कार रोकना। जागा ने राका से कहा, राका, फिल्म प्रोड्यूसर ब्रो आ गया है। जागा बोला, सेठ तुम्हारा काम राका करेगा। ब्रो ने कहा, यह काम चुपचाप होना चाहिए, क्या तुम्हारा साथी विश्वसनीय आदमी है? जागा ने कहा, सौ फीसदी, सूरज कल निकलेगा या नहीं, पर राका जो काम हाथ में लेता है वह निश्चित होता है। राका बोला, सेठ ब्रो, तुम अपनी ही फिल्म के एक्टर का अपहरण क्यों करना चाहते हो? ब्रो ने कहा, तुम डाकू हो ना, तुमने कभी बिजनेस में पैसा नहीं लगाया। मेरी फिल्म में करोड़ों रुपया लगा है, इसलिए बॉक्स ऑफिस पर उसका कामयाब होना जरूरी है, नहीं तो मैं कटोरा लेकर मंदिर के बाहर भीख मांगने लगूंगा। अगर हीरो अगवा हो जाता है तो देश में चारों तरफ सनसनी फैलेगी। लोग अपने चहेते सितारे को देखने के लिए सिनेमाघरों पर टूट पड़ेंगे। फिल्म हिट होगी और करोड़ों का मुनाफा होगा। राका बोला, ब्रो सचमुच तुम कुशल बिजनेसमैन हो, खुद करोड़ों डकारना चाहते हो और हमें सिर्फ एक लाख देकर दफा करना चाहते हो। और राका ने कुल्हाड़ी ब्रो के गले पर रख दी। जागा बोला, अरे रे, कुल्हाड़ी को हटाओ। ब्रो ने कहा, ठीक है, फिल्म में जो भी मुनाफा होगा उसका दस प्रतिशत मैं तुम्हें दूंगा। फिल्म स्टार जान खां, यह इस वक्त टेनिस कोर्ट में मिलेगा। राका और जागा किडनैप के लिए निकल पड़े। जागा बोला, आओ चले। राका, कहीं ऐसा ना हो कि जान खां वहां से खिसक जाए। टेनिस कोर्ट में एक खिलाड़ी जान खां से बोला, जान खां तुम अच्छा खेल लेते हो, क्यों नहीं अगले साल तुम विंबलडन में किस्मत आजमाते। टेनिस कोर्ट में पहुंचकर जागा बोला, वह लंबे बालों वाला युवक देख रहे हो, वही है हमारी किस्मत का सितारा। राका ने कहा, मैं अंदर जाता हूँ। जान खां के बॉडीगार्ड्स ने राका को रोका और बोले, रुको, तुम अंदर नहीं जा सकते। पर राका ने उसके बॉडीगार्ड को एक ही बार में चित कर दिया और बोला, चूहो एक तरफ हट जाओ। जान खां राका को देखकर बोला, तुम टेनिस कोर्ट के अंदर कैसे आए? क्या किसी ने तुम्हें रोका नहीं? राका ने कहा, तुम्हारे चूहे बाहर मिट्टी चाट रहे हैं। जान खां बोला, तुम्हें इसका अंजाम भुगतना होगा। राका ने कहा, यह फिल्म नहीं असली चीज़ है, चलो थैले में। एक खिलाड़ी बोला, कोई आओ, वह जान खां को थैले में डालकर लिए जा रहा है। दूसरी सुबह अखबार में खबर छपी, सुपरहिट हीरो का अपहरण। एक आदमी ने अखबार पढ़ा और बोला, देखा है कि एक लंबे चौड़े आदमी ने एक्टर जान खां को थैले में बंद किया और ले गया। पुलिस को अभी तक कोई सुराग नहीं मिला। खबर सुनकर एक महिला बोली, मैं जान खां की प्रशंसक हूँ, आज ही उसकी फिल्म देखूंगी। शहर में एक व्यक्ति ने कहा, मैं जान खां की फिल्म देखने जा रहा हूँ। उसका दोस्त बोला, मैं भी, क्या गजब की एक्टिंग करता है। जान खां के अपहरण की बात सुनकर उसकी फिल्म हाउसफुल हो गई।
उधर कुछ दूरी पर साबू बोला, चाची भूख लगी है। चाची ने कहा, मैं पड़ोस में जा रही हूँ, लौट कर खाने को दूंगी। साबू बोला, आहा चाचा जी, अंदर से स्वादिष्ट हलवे की खुशबू आ रही है। CHACHA CHAUDHARY बोले, साबू कुछ देर मन पर काबू रखो, मेरी पत्नी आएगी तब वह तुम्हें खाने को देगी। साबू बोला, अजी इतना धैर्य किसके पास है, मैं पीछे से किचन की खिड़की के पास जाता हूँ। साबू किचन की खिड़की के पास गया और हलवे को देखकर बोला, आहा यह रहा हलवा। उसने गरम-गरम हलवे में अपना हाथ डाल दिया और बोला, आओ मेरा हाथ जल गया। साबू अपना जला हुआ हाथ लेकर नदी की तरफ भागा। CHACHA CHAUDHARY ने कहा, मैंने तुम्हें कहा था ना कि सब्र से काम लो। साबू ने अपना हाथ नदी में डुबाया और बोला, जलन से अब कुछ राहत मिली। उधर फिल्म प्रोड्यूसर जराफ शराफ CHACHA CHAUDHARY को ढूंढते हुए आया और बोला, CHACHA CHAUDHARY रुको, मुझे कुछ कहना है। और इधर ब्रो ने राका से कहा, राका अपनी फिल्म तूफान सारे भारत में हिट हुई है, यह रहा मुनाफे में से तुम्हारा हिस्सा। राका, जान खां तब तक कैद में रहना चाहिए जब तक कि मेरी फिल्म सिल्वर जुबली नहीं मना लेती। राका बोला, ब्रो सेठ बेफिक्र रहो, वह एक्टर उस थैले में तब तक बंद रहेगा जब तक कि तुम्हारी फिल्म डायमंड जुबली नहीं मना लेती। ब्रो बोला, तब फिर मैं तुम्हारे लिए जल्दी ही और पैसे लेकर आऊँगा। उधर प्रोड्यूसर जराफ शराफ ने CHACHA CHAUDHARY से कहा, CHACHA CHAUDHARY मेरी फिल्म नाचो गाओ पिछहत्तर प्रतिशत बन चुकी थी कि किसी ने उसके हीरो जान खां का अपहरण कर लिया, मैं कर्जे में डूब जाऊंगा। CHACHA CHAUDHARY बोले, जिस व्यक्ति ने एक्टर को अगवा किया है उसका हुलिया बयान करो। जराफ शराफ ने कहा, घटना स्थल पर मौजूद लोगों का कहना है कि वह विशालकाय, हृष्ट-पुष्ट और दाढ़ी मूछों वाला था। CHACHA CHAUDHARY समझ गए कि वह राका ही हो सकता है। क्या CHACHA CHAUDHARY एक्टर जान खां को छुड़ा पाए या राका ऐसे ही अपनी मनमानी करता रहा? यह जानने के लिए बने रहें मेरे साथ और हाँ, मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।